Hi twelfthies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं तबिता और गाइस आज के इस वीडियो में हम अपने cbse के Sample Paper को आगे बढ़ाएंगे। और गाइस आज एक और धांसू सा क्वेश्चन करने वाले हैं हम लोग, एक नहीं काफ़ी सारे करने वाले हैं, लेकिन जो अभी करने वाली हूँ क्वेश्चन वो बड़ा धांसू सा है, तो उसे देखेंगे। सबसे पहले तो गाइस आपको ये Sample Paper ऑनलाइन कहीं पर भी मिल जाएगा और आसान कर दूँ तो आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इंस्टाग्राम पर मुझे मैसेज करके भी इसका लिंक ले सकते हो। सो ये Sample Paper करना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है, cbse ने भेजा है भाई, उसे मानना पड़ेगा, ठीक है। अब गाइस हम लोग क्वेश्चन नंबर सिक्स पर पहुंच चुके हैं, पाँच तक ऑलरेडी वीडियो में आ चुका है। सिक्स में क्या बोला इन्होंने, अरुण एंड विजय पार्टनर्स हैं और उनका रेशियो दे रखा है गाइस फाइव इज टू वन का। आगे उन्होंने बैलेंस शीट दिया और बैलेंस शीट में मशीन की वैल्यू दे दी चालीस हजार रुपये। और आगे वो क्या कहते हैं, the value of machinery reflected in the balance sheet is over valued. हमने अपनी मशीन को ओवर वैल्यूड दिखा रखा है thirty three by one by three से परसेंट से, यानी कि thirty three one by three percent से हमने उसे ओवर वैल्यू दिखा रखा है। अब वो हमसे चाह रहे हैं कि हम exact value, the value of machinery जो हमें बैलेंस शीट में शो करनी होती है, जो एक्चुअल वैल्यू होती है, एग्जैक्ट वैल्यू होती है, वो निकालनी है, यानी कि इस ओवर वैल्यूएशन को हटाना है। तो अक्सर क्या होता है गाइस, हम ये नंबर देख के ना थोड़ा डर सा जाते हैं, लेकिन बहुत ईजी सा कंसेप्ट है। अगर हमारे सामने ट्वेंटी परसेंट आता है, थर्टी परसेंट, तो हम कहते हैं चलो ईजी है, लेकिन अगर थर्टी थ्री वन बाय थ्री आ जाए तो हम थोड़ा सा घबरा जाते हैं कि ये कैसा सा नंबर है। लेकिन इसका कंसेप्ट भी गाइस बहुत ईजी होता है। थर्टी थ्री वन बाय थ्री को अगर हम लिखें तो किस तरीके से लिखते हैं, ये इससे मल्टीप्लाई होता है और ये प्लस होता है, जो हमने थर्ड या फोर्थ या फिफ्थ क्लास में सीखा होगा। तो इसको हम अगर सिंप्लीफाई करें तो गाइस इसका मतलब होता है हंड्रेड बाय थ्री परसेंट, राइट। अब हंड्रेड बाय थ्री परसेंट का मतलब हंड्रेड बाय थ्री बहुत ईजी सा सिंपल सा वर्ड है। अब हम ट्वेंटी परसेंट को कैसे लिखते हैं, ट्वेंटी बाय हंड्रेड। हंड्रेड बाय थ्री को हम किस तरीके से लिख सकते हैं, क्योंकि हंड्रेड परसेंट का मतलब क्या होता है, हंड्रेड से डिवाइड करना, तो इसको वन बाय थ्री भी कहते हैं, ठीक है। तो इस नंबर को देख के घबराना नहीं है, इसको हम हंड्रेड बाय थ्री भी कहते हैं। और अगर हम परसेंट का साइन हटा दें तो इसे वन थर्ड भी कहा जाता है, जो कि बहुत सारे कंसेप्ट में यूज होता है। अब हमें एग्जैक्ट वैल्यू निकालनी है, तो लेट करते हैं, हमें नहीं पता इसकी कॉस्ट कितनी है, हमने मान ली हंड्रेड। अब कॉस्ट अगर हंड्रेड है तो इसमें कितना वैल्यूएशन एक्स्ट्रा कर रखा है हमने, थर्टी थ्री वन बाय थ्री परसेंट का, ठीक है। तो ओवर वैल्यू जो हमने कर रखी है, कॉस्ट प्लस ओवर वैल्यू कितनी है, हंड्रेड प्लस कितनी मानी हमने, हंड्रेड बाय थ्री, राइट। अब अगर मैं इसको सॉल्व करूंगा इस, तो कितना आएगा, ये एलसीएम लेंगे तो three hundred plus hundred divided by three, ये हो गया फोर हंड्रेड बाय थ्री। इतना हमने एक्स्ट्रा ले रखा है, ओके। अब गाइज इसको किस तरीके से अगर हम नॉर्मली कॉस्ट निकालते हैं तो कैसे सॉल्व करते हैं, देखो फोर्टी थाउजेंड है, आपको क्या निकालनी है, कॉस्ट निकालना है, तो कॉस्ट से मल्टीप्लाई करते हैं और ये अमाउंट में क्या ऐड है, कॉस्ट प्लस ओवर वैल्यूएशन, उससे डिवाइड करते हैं, ठीक है। अब मैंने यहाँ फोर्टी थाउजेंड लिया, मैंने कॉस्ट कितनी एस्टिमेट करी थी हंड्रेड, और कॉस्ट प्लस ओवर वैल्यूएशन कितना है फोर हंड्रेड डिवाइडेड बाय थ्री, ठीक है। अब अगर आप इसे सॉल्व करोगे गाइस तो कितना आएगा, देखो फोर्टी थाउजेंड तो एग्जैक्ट ऐसे ही आ गया, ये न्यूमरेटर था ये ऐसे ही रहा, और नीचे जो इसके था ये न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर था। अगर हम इसे ऊपर लेके जाते हैं तो गाइस जो भी डिनोमिनेटर होता है वो न्यूमरेटर बन जाता है और ये डिनोमिनेटर। अब ये ज़ीरो से तो ज़ीरो कट गई, ठीक है। यहाँ कितना आ गया वन, अगर इसको मल्टीप्लाई किया तो आंसर आ गया थर्टी, यानी कि कॉस्ट आ गई आपकी थर्टी। तो ये इजी था समझना। तो अगर इन्होंने पूछा थर्टी, सो गाइज उस तरीके से उस क्वेश्चन को सॉल्व किया जाता है, कंसेप्ट थोड़ा सा समझना पड़ता है उसमें। अब क्वेश्चन नंबर सेवन पे बढ़ते हैं गाइज, जो एमसीक्यू में पूछा गया है, जिसमें उन्होंने बोला क्या है, which of the following is true regarding salary to partner when the firm maintain fluctuating capital account. तो सबसे पहले तो जब भी फ्लक्चुएटिंग कैपिटल अकाउंट हम मेंटेन करते हैं, आपको पता है कितने कैपिटल अकाउंट बनते हैं, सिर्फ एक, और फिक्स के केस में हमारा करंट और कैपिटल दो बनते हैं, राइट। तो फ्लक्चुएटिंग के केस में हमारा सिर्फ एक अकाउंट बनता है, कैपिटल अकाउंट। अब इन्होंने हमें ऑप्शंस दे दिए कि अगर हम सैलरी देते हैं पार्टनर्स को तो कौन सा ऑप्शन सही होगा। पहला इन्होंने बोला डेबिट करो पार्टनर लोन अकाउंट और क्रेडिट करो एप्रोप्रिएशन, जो सरासर गलत है, ठीक है। सेकंड इन्होंने बोला डेबिट करो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। अरे भाई सैलरी प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं दिखाई जाती, वो तो एप्रोप्रिएशन का पार्ट है। थर्ड इन्होंने बोला debit profit and loss appropriation account and credit partners current account. तो फ्लक्चुएटिंग के केस में तो करंट आता ही नहीं है। फोर्थ इन्होंने बोला debit profit and loss appropriation account and credit partners capital account. ये सही होगा क्योंकि हमारा profit and loss appropriation account जो होता है गाइस वो डेबिट होता है टू सैलरी से, राइट, जो कि पार्टनर के कैपिटल अकाउंट में जाती है। तो एप्रोप्रिएशन डेबिट होगा और पार्टनर का कैपिटल अकाउंट क्या होगा, क्रेडिट होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट क्या कहता है, at the time of reconstitution of a partnership firm, यानी कि जब भी हमारी पार्टनरशिप फर्म दोबारा से बनती है चेंजेस आने के बाद, तो recording of an unrecorded liability, अगर कोई एक लाइबिलिटी थी जो आपने अनरिकॉर्ड कर रखी थी, रिकॉर्ड ही नहीं करी थी, आपको पता ही नहीं था, तो वो क्या लीड करेगी, विल लीड टू, क्या लीड करेगी, गेन टू एग्जिस्टिंग पार्टनर। अरे भाई अनरिकॉर्डेड लाइबिलिटी से पार्टनर को बेनिफिट कैसे हो सकता है। Loss to the existing partner, हाँ ये सही है क्योंकि पार्टनर को अब ये लाइबिलिटी का पैसा चुकाना पड़ेगा।
और रीवैल्यूएशन अकाउंट में गाइस ये हमें दिखाना पड़ेगा। सो ऑफ कोर्स जो भी लॉस होगा वो पार्टनर्स को बियर करना पड़ेगा। थर्ड जो इन्होंने बोला नाइदर गेन नॉर लॉस, तो ऐसा नहीं है भाई, रिवैल्यूएशन में हमें दिखाना पड़ता है। नन ऑफ द अबव ये भी ठीक नहीं है, तो इसका बी होगा। यानी कि क्वेश्चन नंबर एट का अगर मैं बात करूं आंसर क्या होगा, बी। इसके बाद है गाइस क्वेश्चन नंबर नाइन जो कि काफ़ी अच्छा है और आपके गारंटी ऑफ प्रॉफिट से आ रखा है। क्वेश्चन नंबर नाइन में ये बोलते हैं गाइस ई एफ जी तीन पार्टनर्स हैं, ठीक है, और उनका रेशियो है थ्री थ्री टू। आगे वो कहते हैं अकॉर्डिंग टू पार्टनरशिप डीड जी जो है जिसका रेशियो ये है उसको हम मिनिमम अमाउंट तो देंगे कितना, एटी थाउजेंड, एंड जो भी डेफिशिएंसी होगी, any deficiency on this account is to be personally borne by E, यानी कि ई को बियर करना पड़ेगा जो भी अस्सी हज़ार से कम अगर जी का बनेगा, ठीक है। और हमें नेट प्रॉफिट दे रखा है कितना, तीन लाख बारह हज़ार। तो ये सिर्फ आधे मिनट के अंदर सॉल्व हो जाना चाहिए गाइस। नेट प्रॉफिट में हमें जी का अमाउंट निकालना है। तीन लाख बारह हज़ार में जी का क्या अमाउंट आएगा, two by three plus three six seven eight. Cut किया इसको, अगर हम कट करें थ्री पे गया ट्वेंटी फोर, ये आ गया seven, thirty nine thousand multiply by two कितना आएगा, टू नाइन ज़ा एटीन, टू थ्री ज़ा सिक्स सेवन, सेवेंटी एट थाउजेंड बन रहा है। कितने कम पड़ रहे हैं अस्सी हज़ार देने में इसको, सिर्फ दो हज़ार। तो कितना डेफिशिएंसी बॉन्ड करेगा ई, ई अपने अकाउंट से देगा दो हज़ार रुपये। तो क्वेश्चन नाइन भी इजीली हो जाएगा। मेन है आपको ये कैलकुलेशन करनी है। एक मेरा स्टूडेंट जिसने ये क्वेश्चन सॉल्व किया तो वन मिनट लिया। क्यों वन मिनट लिया? क्योंकि उसने इसका भी शेयर निकाला, इसका भी, इसका भी। हमें सबका निकालने की नीड नहीं है, हमें सिर्फ इसका निकालना है क्योंकि उन्होंने इसी का पूछा है। तो ये गलती नहीं करनी जिसमें आपका समय ज़्यादा लगे। उसके बाद गाइस क्वेश्चन नंबर टेन है, at the time of admission of a partner what will be the effect on the following information. Okay, क्या इफेक्ट आएगा गाइस? इन्होंने अब हमसे पूछा वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व हमें दे रखा है चालीस हज़ार और उसके अगेंस्ट क्लेम दे रखा है वर्कमैन कंपेंसेशन रिजर्व का फोर्टी फाइव थाउजेंड। भाई हमारे अकाउंट में चालीस हज़ार रखे हैं, वर्कमैन मांग रहे हैं, क्लेम कर रहे हैं पैंतालीस का, तो लॉस हो रहा है हमें कितने का, पाँच हज़ार का। कहाँ जाएगा हमारे रीवैल्यूएशन अकाउंट में, डेबिट साइड जाएगा। सो, इन्होंने बोला है ऑप्शन दिए थे पैंतालीस हज़ार डेबिट होंगे पार्टनर कैपिटल अकाउंट में, तो नहीं, चालीस हज़ार डेबिट होंगे रीवैल्यूएशन में, नहीं, पाँच हज़ार डेबिट होंगे रीवैल्यूएशन में। तो फाइव थाउजेंड डेबिट करे जाएंगे गाइस रीवैल्यूएशन में, क्योंकि हमें एक्चुअल में पाँच हज़ार का ही लॉस हो रहा है। चालीस तो हमने जोड़ के रखे थे इस पर्पज़ के लिए, जिसमें से क्लेम आ गया पैंतालीस का, तो अब हमें सिर्फ चार हज़ार नहीं सॉरी पाँच हज़ार है जो हमें रीवैल्यूएशन में डेबिट करने हैं। तो इसका ऑप्शन टेंथ का ऑप्शन नंबर सी जो है वो करेक्ट होगा। तो गाइज आई होप आप लोगों को ये MCQ समझ आए होंगे। आपकी तरफ से भी अगर कोई ऐसा MCQ है जो आपको कहीं से भी मिलता है और समझ नहीं आ रहा कैलकुलेशन से, तो आप मेरे साथ उसे इंस्टाग्राम पर शेयर कर सकते हैं ताकि मैं उस पर वीडियो बनाऊं और सारे स्टूडेंट के साथ शेयर कर सकूं। Thank you.